मैं यशवंत कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech seek pro में। तो आज की वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं W C S workshop calculation and science की क्लासेस हिंदी मीडियम में। अगर आपको इंग्लिश में वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की क्लासेस देखनी है तो ऑलरेडी चैनल पर Science Master Classes के नाम से 25 वीडियो ऑलरेडी उपलब्ध है, आप वहां से जा कर के videos को देख सकते हैं। ठीक, वो जो videos हैं बाईलिंगुअल है, उसमें जो कंटेंट लिखे गए हैं वो आपको इंग्लिश में मिलेंगे, लेकिन जो वहाँ पर एक्सप्लेनेशन है उसका वो काफ़ी डिटेल्ड में एक्सप्लेन किया गया है, चीज़ों को बढ़िया से एग्जाम्पल देके वहाँ पे समझाया गया है, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में एक्सप्लेन किया गया है। तो अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप वहां से जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। तो ये जो हमारी क्लासेस हैं जो हम स्टार्ट करने वाले हैं आज से वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की क्लास, ये आपके अपकमिंग जो ISRO के एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली हैं। जो लोग ISRO की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मेन जो यहाँ पर फार्मूला होता है, स्ट्रेटजी होती होता है प्रीवियस ईयर पेपर प्लस में आपका जो wcs का टॉपिक होता है इसको अच्छे से पढ़ना। प्रीवियस ईयर जो आप पेपर एनालाइज करते हैं वहाँ से आपको sixty to seventy percent question at as it is मिल जाते हैं थ्योरी के। तो इसकी भी वीडियो आपको उपलब्ध है चैनल पे, वहाँ से जा कर के देख सकते हैं प्रीवियस ईयर पेपर की। और wcs की क्लासेस हिंदी में आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, बाईलिंगुअल वाली ऑलरेडी पहले से ही उपलब्ध है। या फिर जिनका अपकमिंग में NFC का पेपर है या NPCIL का पेपर है उनके लिए भी ये videos बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज जो हम सबसे पहला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है यूनिट। यूनिट को हिंदी में क्या कहते हैं, तो इसी को हिंदी में कहा जाता है इकाइयाँ। तो इस चैप्टर पे आने से पहले हमें कुछ बेसिक डिफिनेशन को समझना होता है। सबसे पहला आता है कि Bhautik rashi क्या होती है, इसको इंग्लिश में कहा जाता है फिजिकल क्वांटिटी। तो Bhautik rashi का मतलब ऐसी राशियां जिनको मापा जा सकता है, जिनको मेजर किया जा सकता है, उन्हीं को क्या कहते हैं, भौतिक राशियां कहते हैं। जैसे लंबाई हो गया, दूरी हो गया, ठीक है, लेंथ ब्रीथ हाइट कुछ भी हो गई जिसको आप मेजर कर सकते हैं, जिसको माप सकते हैं, उसी को क्या कहते हैं, भौतिक राशियां कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा जाता है मापन के बारे में कि मापन क्या होता है, इसे इंग्लिश में कहते हैं मेजरमेंट। तो किसी भी ज्ञात राशि का, ठीक, किसी भी ज्ञात राशि की किसी अज्ञात राशि से, ठीक है, तुलना करना ही क्या कहलाता है, वहाँ पर वो मापन कहलाता है। या इसी को आप दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि किसी अज्ञात राशि की एक मानक राशि से तुलना करना ही क्या कहलाता है, मापन कहलाता है। मान लीजिए आपके पास कोई क्वांटिटी है जो आपको अननोन है, अज्ञात है कि ये कितनी है, ठीक। अब आपके पास एक कोई मानक है तो इस मानक से हम क्या करते हैं, इसकी तुलना करते हैं और देखते हैं कितना कम है कितना ज़्यादा है, तो ये क्या होता है, मापन होता है। जैसे जब आप कोई भी सामान बाजार से खरीदते हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं, उनके पास एक मानक होता है। जैसे आप अगर कोई मांस खरीद रहे हैं, द्रव्यमान खरीद रहे हैं, तो वहाँ पर क्या करेंगे, उनके पास किलोग्राम का बाट होता है, उससे क्या करते हैं, उसको मेजर करते हैं, उससे उसका तुलना करते हैं। मान लीजिए चीनी का उनके पास पूरा बोरा उपलब्ध है तो उससे क्या करेंगे, एक किलोग्राम आपको चीनी लेनी है तो क्या करते हो, किलोग्राम के बाट से उसको कंपेयर करते हैं, तुलना करके आपको चीज़ें दे देते हैं। इसी प्रकार कोई लिक्विड चाहिए होता है तो लीटर में माप कर लेते हैं, ठीक। तो इसी प्रकार से क्या होता है, कोई भी अज्ञात राशि है उसको एक ज्ञात राशि या मानक राशि से तुलना करना ही क्या कहलाता है, मापन कहलाता है। अब इस मापन के लिए आपको किसकी ज़रूरत होती है, तो सबसे पहली जो ज़रूरत होती है होती है इकाई की, ठीक। अब मैथमेटिक्स में कोई भी कैलकुलेशन हो तो किस पर बेस्ड होती हो, इकाई के ऊपर ही आधारित होती है। बिना इकाई के कोई भी कैलकुलेशन नहीं कर सकता, चाहे लंबाई हो, भार हो, समय हो, सबके लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, यूनिट की ज़रूरत होती है, ठीक है। जब हम किसी संख्या के साथ क्या करते हैं, उसकी इकाई को लिख देते हैं, तभी उसका क्या होता है, अर्थ होता है। बिना इकाई के उसका कोई वैल्यू नहीं होता। जैसे हमने लिख दिया पाँच, तो इस पाँच से मतलब आपको क्या समझ में आ रहा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। लेकिन अगर यहाँ हम लिख दें किलोग्राम तो आपको समझ में आ गया कि ये क्या है, किसी भार का, द्रव्यमान का मात्रक है। अगर इस किलोग्राम के स्थान पे क्या लिख दिया जाए, पाँच मीटर लिख दिया जाए, तो आपको पता लग जाएगा किसी लेंथ, ब्रीथ, हाइट को शो कर रहा है। अगर यही मीटर के स्थान पे हम क्या लिख दें, सेकंड लिख दें, तो आपको पता चल जाएगा ये टाइम को डिनोट कर रहा है, समय की तरफ सूचित कर रहा है। तो सबसे पहले हमें किसकी ज़रूरत होती है, इकाई की ज़रूरत होती है। तो इकाई क्या है, इकाई एक प्रकार की ऐसी कह सकते हैं मानक राशि होती है जिसका प्रयोग हम अन्य राशियों को मापने के लिए करते हैं, ठीक। इकाई क्या होती है, एक ऐसी मानक राशि होती है, स्टैंडर्ड क्वांटिटी होती है, जिसका प्रयोग दूसरी जो अज्ञात राशियां होती हैं उनको मापने के लिए किया जाता है। ये standard quantity which is used to measure the other physical quantities is known as unit. जैसे लेंथ की, लंबाई की यूनिट क्या हो जाती है, मिलीमीटर हो जाती है या फिर इंच हो जाता है। भार या द्रव्यमान, मास, उसकी यूनिट क्या हो जाएगी, तो ग्राम है या फिर पाउंड हो गया उसकी यूनिट। समय, तो समय की इकाई क्या होती है, सेकंड होती है, ठीक। तो आशा करते हैं आपको भौतिक राशियाँ, ऐसी राशियाँ जिसे मापा जा सकता है उसी को क्या कहते हैं, भौतिक राशि। मापन किसी अज्ञात राशि की एक मानक राशि से तुलना करना मापन कहलाता है। इकाई क्या है, ऐसी मानक राशियाँ जिसका प्रयोग अन्य राशियों को मापने के लिए करते हैं उसी को क्या कहते हैं, इकाई कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब राशियों की बात की जाए तो बेसिकली राशियाँ दो प्रकार की होती हैं, मूल राशियां और Vyutpann rashi. तो मूल राशियां क्या होती हैं? ऐसी राशियां जो स्वतंत्र होती हैं, अपने आप में स्वतंत्र होती हैं, किसी अन्य राशियों पर निर्भर नहीं करती हैं, तो इन्हें क्या कहते हैं? मूल राशियां कहते हैं। जैसे लंबाई हो गया, द्रव्यमान हो गया, समय, विद्युत धारा, तापमान, प्रकाश तीव्रता, वस्तु की मात्रा, ये सभी क्या हो गई? ये सभी मूल राशियां हो गई। अब इसके बाद जो अन्य आती हैं वो क्या होती हैं? Vyutpann rashi होती हैं। जैसे क्षेत्रफल, आयतन, घनत्व, वेग, त्वरण, बल, ये सभी क्या है? कार्य, समय, कार्य शक्ति, ऊर्जा, तो ये सभी Vyutpann rashi होती हैं। मतलब ये मूल राशियों के द्वारा ही प्राप्त की जाती हैं, ये अपने आप में स्वतंत्र नहीं होती हैं, तो इनको क्या कहते हैं? Vyutpann rashi कहते हैं। मूल राशियों को मापने के लिए जिनका प्रयोग किया जाएगा, जिन यूनिट का प्रयोग किया जाएगा, उन्हें क्या कहेंगे? उन्हें मूल मात्रक कहेंगे। और ऐसे मात्रक जिनका प्रयोग Vyutpann राशियों को मापने के लिए करेंगे उन्हें क्या कहेंगे? व्युत्पन्न मात्रक के नाम से जानते हैं। ठीक, तो चलते हैं नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पर आता है वो आता है सिस्टम ऑफ यूनिट की, इकाइयों की प्रणालियाँ। बेसिकली कितने प्रकार की यहाँ पर इकाइयाँ प्रयोग की जाती हैं, उनकी कौन-कौन से सिस्टम, कौन-कौन सी प्रणालियाँ हैं, उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पेपर में। यहाँ पर आपको हम बता दें, हम बस वही चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो आपके पेपर में क्वेश्चन पूछी जाती हैं। अगर आपको डिटेल, पूरा फुल डिटेल चाहिए तो ऑलरेडी यहाँ पर क्लासेस उपलब्ध है, वहाँ से जा करके आप पूरा एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। यहाँ बस हम वही चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं और परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। तो सिस्टम ऑफ यूनिट की बात की जाए, इकाइयों के प्रणालियों की, तो ये तीन प्रकार से होती हैं। सबसे पहला आता है फुट पाउंड सेकेंड प्रणाली, जिसे कहते हैं F P S, foot pound second प्रणाली। ये बेसिकली क्या होती है? एक ब्रिटिश प्रणाली होती है, ब्रिटिश सिस्टम के अंतर्गत आती है। इसमें लंबाई की इकाई क्या होती है? फुट होती है। इस लंबाई को फुट में मापा जाता है। कोई भी द्रव्यमान है, द्रव्यमान को पाउंड में मापेंगे। और समय को किसमें नापा जाता है? सेकंड में नापा जाता है। लंबाई को फुट में, द्रव्यमान को पाउंड में, समय को सेकंड में। तो ये कौन सा सिस्टम हो जाएगा? एफ पी एस हो जाएगा। इसी को क्या कहते हैं? ब्रिटिश सिस्टम कहते हैं। दूसरा आता है C G S, centimetre gram second, centimetre gram second प्रणाली। ये क्या होती है? बेसिकली एक फ्रेंच प्रणाली होती है, यह फ्रेंच में ज़्यादातर प्रयोग की जाती है। इसमें लंबाई की इकाई सेंटीमीटर होती है, द्रव्यमान की इकाई क्या होती है? ग्राम होती है। और सेकंड किसका होता है? समय का होता है। मीन्स लंबाई को इसमें किसमें मापेंगे? सेंटीमीटर में नापेंगे। कोई भी द्रव्यमान है, वस्तु की मात्रा है, उसको ग्राम में नापेंगे। और अगर समय है तो समय को किसमें नापा जाएगा? सेकंड में नापा जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा? C G S centimetre gram second प्रणाली।
जो नेक्स्ट यहाँ पर आता है, नेक्स्ट आता है M K S. M K S का मतलब मीटर किलोग्राम सेकेंड प्रणाली। ये क्या होती है, इसे हम मीट्रिक प्रणाली के नाम से भी जानते हैं। एम के एस को क्या कहते हैं, मीट्रिक सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। इसमें लंबाई को मीटर में नापा जाता है, द्रव्यमान को किलोग्राम में नापते हैं, समय को किसमें नापते हैं, सेकंड में नापते हैं। तो ये तीनों सिस्टम आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। अब जैसा कि आपने देखा ब्रिटिश में एफ पी एस, फ्रेंच में सी जी एस और अन्य कंट्रीज में एम के एस। तो यहाँ पर क्या हुआ, बहुत सारी कंफ्यूजन होती थी जब इंटर, इंटर कंट्री वहाँ पर कोई भी व्यापार होता था। तो इसके लिए क्या किया गया, एक ऐसा मीन्स स्टैंडर्ड बनाया गया, एक मीन्स ऐसा स्टैंडर्ड एसआई यूनिट बनाई गई जो क्या हो सके सभी जगह प्रचलित की जा सके। तो उसी को क्या कहा, एसआई यूनिट कहा गया, ठीक है, जो सभी जगह क्या होती है, प्रचलित होती है, ऑल ओवर द वर्ल्ड प्रचलित होती है। अब नेक्स्ट इसके बाद पूछा जाता है आपसे मूल राशियों के बारे में, जो इस फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं, फंडामेंटल क्वांटिटीज या मूल राशियाँ कितनी होती हैं। तो सबसे पहले आपको इनकी गिनती पता होनी चाहिए। तो कुल सात भौतिक राशियाँ होती हैं, total seven number of fundamental quantities are exist. अब इसमें कौन-कौन सी होती हैं, उनका मात्रक क्या होता है, प्रतीक क्या होता है, ये आपसे पूछा जाता है। तो ऐसी मीन्स मूल मात्रक जिनका प्रयोग मूल राशियों को नापने के लिए करते हैं उसी को क्या कहते हैं, मूल मात्रक कहते हैं। जैसे यहाँ पर लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, तापमान, प्रकाश तीव्रता, वस्तु की मात्रा, ये सात क्या है, मूल राशियां होती हैं। इनको जो मापने के लिए मात्रक प्रयोग किए जाएंगे इन्हीं को क्या कहेंगे, मूल मात्रक। Metre, kilogram, second, ampere, kelvin, candela, यही सब क्या होते हैं, मूल मात्रक होते हैं। तो देख लेते हैं वन बाई वन। लंबाई को मापने के लिए मीटर का प्रयोग किया जाएगा, मीटर को स्मॉल एम से लिखते हैं। द्रव्यमान मास को मापने के लिए किलोग्राम का प्रयोग किया जाएगा, केजी से इसको प्रदर्शित करते हैं। समय टाइम को मेजर करने के लिए सेकंड का प्रयोग करेंगे, यस से डिनोट करते हैं। इलेक्ट्रिक करंट विद्युत धारा को मापने के लिए एम्पियर का प्रयोग किया जाता है, कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट टेम्परेचर को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, कैंडिला का प्रयोग किया जाता है। सॉरी, टेम्परेचर को मापने के लिए केल्विन का प्रयोग किया जाता है, इसे कैसे प्रदर्शित करते हैं। एक चीज ध्यान में रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि टेम्परेचर ताप की एसआई इकाई क्या होती है, तो लोग डिग्री सेल्सियस को टिक करते हैं। डिग्री सेल्सियस क्या होती है, सीजीएस यूनिट होती है। जब भी पूछा जाए आपसे एसआई यूनिट, तो एसआई यूनिट क्या हो जाती है इसकी, केल्विन हो जाती है, ठीक। नेक्स्ट प्रकाश तीव्रता जिसे कहते हैं ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसका मात्रक कैंडिला होता है। वस्तु की मात्रा का मात्रक क्या होता है, मोल होता है, इसको एम ओ एल से प्रदर्शित करते हैं। तो ये सात थी भौतिक राशियां और इनके सॉरी मूल राशियां और इनके मात्रक। नेक्स्ट जो यहाँ पर पूछा जाता है वो पूछा जाता है व्युत्पन्न जो राशि सॉरी फंडामेंटल क्वांटिटीज के बाद जो दूसरी यहाँ पर सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज होती हैं, ठीक, पूरक राशियां होती हैं। तो पूरक राशियों के बारे में पूछा जाता है, तो पूरक राशियां दो होती हैं। एक होता है कोण ठीक, अगर कोई सिंपल कोण नापना है तो उसके लिए क्या प्रयोग करते हैं, उसके लिए रेडियन प्रयोग करते हैं। और दूसरा होता है घन कोण। घन कोण जिसे ठोस कोण के नाम से भी जानते हैं, जैसे कि आपने कोई देखा होगा इस प्रकार से कोण शेप यहाँ पर कोई वस्तु है, यहाँ पर जो एंगल बनता है इसी को घन कोण कहते हैं। तो घन कोण को मापने के लिए स्टेरेडियन का प्रयोग किया जाता है। तो ये दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज होती हैं, पूरक राशियां होती हैं। कोण का मात्रक रेडियन, घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन। अब इसके बाद चलते हैं हम व्युत्पन्न राशियों की तरफ, जो कि मूल राशियों से ड्राइव्ड की जाती हैं, इससे उत्पन्न होती हैं। जैसे क्षेत्रफल का मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल पता है लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई का मात्रक मीटर, फिर चौड़ाई का मात्रक मीटर, तो क्या हो जाएगा मीटर स्क्वायर। वॉल्यूम लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, तो आयतन हो जाएगा मीटर क्यूब। घनत्व द्रव्यमान बटा आयतन, तो किलोग्राम मीटर क्यूब। वेग चाल, चाल बराबर दूरी बटा समय, मीटर पर सेकंड इसकी यूनिट हो जाएगी, मात्रक हो जाएगा। त्वरण, त्वरण बराबर क्या होता है, वेग में परिवर्तन बटा समय अंतराल, तो वेग परिवर्तन का मात्रक मीटर पर सेकंड और समय का मात्रक सेकंड हो जाएगा, तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर यूनिट हो जाएगी त्वरण की। बल, बल बराबर क्या होता है, बल फोर्स एफ, एफ बराबर क्या होता है, एम गुणे ये द्रव्यमान गुणे त्वरण, तो यहाँ से इसका मात्रक क्या आ जाता है बल का, तो बल का आ जाता है न्यूटन या फिर किलोग्राम मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। नेक्स्ट बलाघूर्ण, जिसे इंग्लिश में कहते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, इसका मात्रक होता है न्यूटन मीटर। दाब या फिर प्रतिबल का मात्रक पूछा जाए, प्रेशर या फिर स्ट्रेस, तो दोनों का मात्रक समान ही होता है। क्या होता है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। पी बराबर क्या होता है, एफ बाई ए। एफ मतलब होता है यहाँ पर, सॉरी फिर से देखेंगे, पी बराबर एफ बाई ए, प्रेशर बराबर फोर्स अपान एरिया, बल बटा क्षेत्रफल, एकांक वस्तु का क्षेत्रफल, तो एफ बल, बल का मात्रक न्यूटन, ए का मात्रक एरिया का मीटर स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या इसी को पास्कल के नाम से भी जानते हैं। कार्य शक्ति ऊर्जा का मात्रक पूछ, सॉरी कार्य ऊष्मा और ऊर्जा का वर्क एनर्जी हीट का मात्रक पूछा जाए तो जूल या फिर न्यूटन मीटर होता है। शक्ति का मात्रक वाट या फिर जूल पर सेकेंड। सरल कोण प्लेन एंगल है तो उसका मात्रक क्या हो जाएगा, रेडियन हो जाएगा, और घन कोण है तो स्टेरेडियन हो जाएगा। टेम्परेचर का मात्रक डिग्री सेल्सियस होता है या सीजीएस यूनिट होती है। स्पेसिफिक हीट विशिष्ट ऊष्मा, किसी भी एक ग्राम वस्तु का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जो भी ऊष्मा की आवश्यकता होती वही क्या कहलाती है, उसकी विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। इसको किसमें मापते हैं, तो इसको जूल प्रति किलोग्राम पर डिग्री सेल्सियस में मापा जाता है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जूल प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस इसका मात्रक होता है। नेक्स्ट, विद्युत तनाव जिसे इलेक्ट्रिक टेंशन कहते हैं, या फिर विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस, या विद्युत वाहक बल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इन तीनों का मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है, उसको बी के द्वारा डिनोट करते हैं। तो ये थे कुछ आपके मेन इंपॉर्टेंट जो यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण जो व्युत्पन्न इकाइयाँ थी उसके यूनिट थे। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर, जब कभी भी आपने देखा होगा काफ़ी बड़े नंबर को हमें वहाँ पर लिखना होता है या काफ़ी छोटे नंबर को लिखना होता है जिसमें जीरो की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है, जैसे एक के बाद कई सारे यहाँ पर जीरो दिए गए हैं तो इसको इतना बड़ा ना लिखते, इस जीरो को हम थोड़ा संक्षिप्त में रूप संक्षिप्त रूप में लिखते हैं, या फिर लिखा है zero point zero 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 कुछ इस तरीके से है, तो इसको भी हम ऐसे ना लिख के इसको क्या करते हैं, छोटे फॉर्म में लिखते हैं जीरो को। तो वहीं पर दो शब्द आते हैं, एक होता है प्रीफिक्स, एक होता है सफिक्स। प्रीफिक्स अपवर्तक मीन्स ऐसे शब्द जो किसी भी संख्या से पहले, मतलब उससे पहले यूज किए जाते हैं, नाम के पहले आते हैं, उसको अपवर्तक कहते हैं। दो अपवर्त होते हैं जो कि उसके बाद में आते हैं। ठीक, चलते हैं देख लेते हैं कि कौन कौन से यहाँ पर प्रीफिक्स और सफिक्स का प्रयोग बेसिकली किया जाता है। ठीक, यहाँ पर सबसे पहला आता है डेका। डेका को किससे लिखते हैं? डी ए से लिखते हैं। इस कब लिखेंगे? दस की पावर एक। दूसरा हेक्टो स्मॉल एच से दस की पावर दो, किलो के से दस की पावर तीन, मेगा एम से दस की पावर सिक्स। अब इसे आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि दस की पावर छः को क्या कहते हैं, तो इसे क्या कहा जाता है? मेगा कहा जाता है। दस की पावर तीन किलो, दस की पावर दो हेक्टो, दस की पावर एक तो डेका। नेक्स्ट गीगा को कैसे लिखते हैं, तो दस की पावर नौ से, तेरह को दस की पावर बारह से, इसके ऊपर पूछा नहीं जाता। तो दस की पावर एक को डेका, दस की पावर दो हेक्टो, दस की पावर तीन किलो, दस की पावर छः है तो मेगा, दस की पावर नौ गीगा, दस की पावर बारह को तेरह से प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं जो सब मल्टीप्लाई होते हैं यहाँ पर दस की पावर माइनस वन है तो इसे डेसी कहते हैं, स्मॉल डी से। सेंटी दस की पावर माइनस दो, मिली दस की पावर माइनस तीन, माइक्रो को दस की पावर माइनस सिक्स, नैनो दस की पावर माइनस नौ, पीको को दस की पावर माइनस बारह। एक बार फिर से देखेंगे, दस की पावर माइनस एक है तो उसे डेसी कहेंगे, दस की पावर माइनस दो को सेंटी, दस की पावर माइनस तीन को मिली, दस की पावर माइनस छः को माइक्रो, दस की पावर माइनस नौ को नैनो, दस की पावर माइनस बारह को पीको के नाम से जाना जाता है। इसे आप याद कैसे रखते हैं, तो जो शॉर्ट फार्मूला होता है के एच D M D C M, यहाँ से आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर किलो, हेक्टो, डेका, फिर ये स्टैंडर्ड हो जाता है। मान लीजिए मीटर की बात करें तो मीटर, डेकामीटर, हेक्टोमीटर, किलोमीटर, इसी प्रकार डेसीमीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, ठीक। अब अगर इस मीटर से हम इधर की तरफ जाते हैं तो दस की घात बढ़ती जाती, इधर की तरफ जाते हैं तो दस की घात घटती जाती है। तो K H D M D C M से आप इसको याद में रख सकते हैं, ठीक। जब आप K H D M D C M इस तरफ आएंगे तो घात में क्या होगी, कमी होगी, मतलब नंबर ऑफ जीरो कम होते जाएंगे। अगर आप इधर से इधर की तरफ आएंगे तो नंबर ऑफ जीरो क्या होता जाएगा, बढ़ता जाता है, ठीक। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ों को देखते हैं। जब कई बार काफ़ी छोटी इकाइयों को वहाँ पर हमें क्या करना होता है, लिखना होता है, तो उसके लिए छोटी यूनिट प्रयोग की जाती है जिसे एंगस्ट्राम कहते हैं। एंगस्ट्राम, एक एंगस्ट्राम का मतलब क्या होता है, दस की पावर माइनस दस मीटर, ये एक एंगस्ट्राम के बराबर होता है। K H D C M D C M से क्वेश्चन किस प्रकार पूछे जाते हैं ये भी आप देख लीजिए, ठीक। जैसे मान लीजिए पूछ लिया गया एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो आप कितने स्थान गए, एक दो तीन, ठीक। तो एक के बाद एक दो तीन जीरो लगा दीजिए, मतलब एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर हो गया, ठीक। अब इसी प्रकार पूछा जा सकता है कि एक मिली सॉरी एक किलोमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, तो आप देखेंगे जब K H D M D C M में छः स्थान आगे जाते हैं तो उसे आप दस की पावर सिक्स मिलीमीटर भी कह सकते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर पूछा जाता है वो क्या पूछा जाता है, यूनिट पूछा जाता है कि किसका मात्रक क्या होता है। सबसे पहले यहाँ पर लंबाई की यूनिट की बात करते हैं, तो लंबाई में जैसा आपको माइक मिलीमीटर पता ही है, मीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, किलोमीटर, ये सभी पता ही है। छोटे इकाइयों की बात की जाए तो माइक्रोन का प्रयोग किया जाएगा। अब यहाँ पर पूछ लिया जाता है कि एक एम एम कितने माइक्रोन के बराबर होता है, तो एक मिलीमीटर एक हज़ार माइक्रोन के बराबर होता है, ठीक। इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं जीरो। अगर पूछ लिया जाए कि एक माइक्रोन किसके बराबर होता है एम एम में, तो इसको क्या लिखेंगे, एक बटा एक हज़ार एम एम लिखेंगे, या इसी को लिख सकते हैं जीरो दशमलव जीरो जीरो वन माइक्रोन। ये म्यू किसका सिंबल होता है, माइक्रोन का सिंबल होता है। तो ये दोनों रिलेशन कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक माइक्रोन में कितने मिलीमीटर, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो एक मिलीमीटर, या एक मिलीमीटर में कितने माइक्रोन, तो एक हज़ार माइक्रोन। ब्रिटिश में यूनिट देख लेते हैं क्या होती है। तो सबसे पहले ब्रिटिश में जो छोटी यूनिट होती होता है इंच होता है, उसके बाद आता है फुट। तो एक फुट में बारह इंच होते हैं। अब इंच अगर लिखा है कहीं, मान लो बारह इंच लिखना है तो बारह के ऊपर कुछ दो प्रकार से आप लिख देंगे, इंच हो जाएगा। अगर यही आप केवल एक लिखते हैं, जैसे मान लीजिए बारह है, एक ही आपने ऊपर बार लगाया तो ये फुट को डिनोट करता है। एक का मतलब फुट हो गया, दो का मतलब इंच हो गया। तो एक फुट में बारह इंच, एक यार्ड जिसे हिंदी में कहते हैं गज, तो एक गज बराबर होता है तीन फुट के।
एक फरलांग बराबर होता है 220 गज के, गज मतलब यार्ड। एक मील किसके बराबर होता है? तो एक मील आठ फरलांग के बराबर होता है या 1760 गज के बराबर होता है। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्या पूछा जाता है? तो ये जो चारों दिए गए हैं बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट। एक फुट बारह इंच, एक गज में तीन फुट, एक फरलांग में 220 गज और एक मील में 1760 गज के बराबर होता है। अगर यहीं पर द्रव्यमान की बात की जाए तो द्रव्यमान में जब आएगा तो यहाँ पर पूछा जाता है एक औंस बराबर, तो एक औंस बराबर दस ग्राम, एक पाउंड बराबर सोलह औंस, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक पाउंड कितने औंस के बराबर होता है? तो सोलह औंस के बराबर होता है, ठीक। और एक क्वार्टर किसके बराबर होता है? तो अट्ठाईस पाउंड के बराबर होता है। एक हैंड्रेवेट चार क्वार्टर के बराबर, एक टन बीस हैंड्रेवेट के बराबर होता है या बाईस सौ चालीस पाउंड के बराबर होता है। तो यहाँ से जो मोस्ट है वो क्या है, एक औंस किसके बराबर होता है? तो दस ग्राम, एक पाउंड सोलह औंस के बराबर होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर टाइम की बात की जाए तो टाइम की जो समय की सबसे छोटी इकाई होती है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है समय की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो सेकंड होती है। बड़ा क्या होता है? तो रेडियन होता है। सभी को पता है एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट होते हैं। एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड होते हैं। तो बहुत ही ईजी है। अब अगर इनका मिलीमीटर का में जो मीट्रिक यूनिट है वो ब्रिटिश यूनिट है, दोनों का आपस में कन्वर्जन देखा जाए, ये किस प्रकार से एक दूसरे में इंटर रिलेट करती हैं, कैसे इनका कन्वर्जन होता है, तो वो देख लेते हैं। इस इकाइयों का रूपांतरण कैसे करते हैं। तो एक मिलीमीटर में कितने इंच होते हैं, तो एक मिलीमीटर जीरो दशमलव जीरो तीन नौ तीन सात इंच के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? एक मिलीमीटर बराबर होता है जीरो दशमलव जीरो तीन नौ तीन सात इंच के बराबर होता है। अगर यही सेंटीमीटर पूछ लिया जाए तो दशमलव को एक स्थान आप इस तरफ खिसका देंगे तो ये जीरो दशमलव तीन नौ तीन सात इंच के बराबर हो जाएगा। एक मीटर कितने इंच के बराबर होता है? तो एक मीटर उनतालीस दशमलव सैंतीस इंच के बराबर होता है। एक मीटर कितने किलो, एक मीटर कितने इंच के बराबर? तो उनतालीस दशमलव सैंतीस इंच के बराबर होता है। इसमें से आप तीनों में से कोई भी एक याद रखेंगे तो तीनों को आप इजीली वहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं। एक मिलीमीटर जीरो दशमलव जीरो तीन नौ तीन सात इंच, एक सेंटीमीटर जीरो दशमलव तीन नौ तीन सात इंच, एक मीटर उनतालीस दशमलव सैंतीस इंच के बराबर होता है। दूसरा, एक किलोमीटर कितने मील के बराबर होता है? तो एक किलोमीटर में जीरो दशमलव छः दो एक चार मील के बराबर होता है। इसी को उल्टा पूछ लिया जाए कि एक मील में कितने मिलीमीटर होते हैं, तो एक दशमलव छः दो जीरो पाँच मील किलोमीटर होते हैं। कितने? एक मील में एक दशमलव छः दो जीरो पाँच किलोमीटर होते हैं। अगर एक किलोमीटर में मील पूछा जाए तो जीरो दशमलव छः दो एक चार मील होता है। नेक्स्ट द्रव्यमान का देखा जाए तो द्रव्यमान में कैसे इसका रूपांतरण होता है। द्रव्यमान में सबसे पहले आता है छोटा यूनिट ग्राम होता है। तो यहाँ पर पूछा क्या जाता है, एक ग्राम तो पंद्रह दशमलव चार तीन दो ग्रेन के बराबर होता है। ये इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या होता है, एक किलोग्राम कितने पाउंड के बराबर होता है। तो एक किलोग्राम बराबर होता है दो दशमलव दो जीरो चार पाउंड के। कितने बराबर हो जाएगा, एक किलोग्राम बराबर हो जाएगा दो दशमलव दो जीरो चार पाउंड। सिंपली याद रख सकते हैं कि एक किलोग्राम में दो दशमलव दो पाउंड होते हैं। इसी को अगर उल्टा पूछ लिया जाए कि एक पाउंड में, पाउंड को एल बी एस लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो एक पाउंड में कितने किलोग्राम होते हैं, तो एक एल बी एस मतलब एक पाउंड में जो ग्राम की संख्या होती होता है चार सौ तिरपन दशमलव छः ग्राम होता है। ठीक, इस एक पाउंड में चार सौ तिरपन दशमलव छः ग्राम होता है। अगर इसी को किलोग्राम में लिखना है तो क्या करेंगे, यहाँ पर आप इसके आगे दशमलव लगा देंगे, तो एक किलोग्राम एक पाउंड में जीरो दशमलव चार पाँच तीन छः किलोग्राम होते हैं। नेक्स्ट जो पूछा जाता है तो पूछा जाता है एक गैलन किसके बराबर होता है, तो एक गैलन बराबर होता है चार दशमलव चार पाँच चार तीन लीटर के। किसके बराबर होता है, एक गैलन बराबर होता है चार दशमलव पाँच चार तीन लीटर के। एक गैलन में चार दशमलव चार पाँच लीटर होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देख लिया जाए कुछ और रूपांतरण, एक इंच में कितने सेंटीमीटर, तो एक इंच में दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर या फिर पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। एक इंच में कितने मिलीमीटर, तो पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर या दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर। एक फुट में कितने मीटर होते हैं, तो एक फुट में पॉइंट तीस अड़तालीस मीटर या फिर तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर, इन दोनों में से कोई एक रिलेशन आप याद रख सकते हैं। एक फुट में कितने मीटर, तो जीरो दशमलव तीन चार सॉरी तीन जीरो चार आठ मीटर या फिर तीस दशमलव चार आठ सेंटीमीटर। एक गज कितने मीटर के बराबर होता है, तो एक गज बराबर होता है जीरो दशमलव नौ एक चार मीटर के। एक मील में कितने किलोमीटर, तो एक दशमलव छः जीरो नौ किलोमीटर होते हैं। ये ऊपर ही हमने डिस्कस किया था। इसका उल्टा क्या था, तो इसका उल्टा पूछा जाता है कि एक मील में कितने सॉरी एक किलोमीटर में कितने मील होते हैं, तो जीरो दशमलव छः दो एक चार मील होते हैं। और मील में किलोमीटर तो एक दशमलव छः जीरो नौ। यहाँ पर क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है एक पाउंड किसके बराबर होता है, तो जीरो दशमलव चार पाँच तीन छः किलोग्राम के बराबर होता है, या इसी को चार सौ तिरपन दशमलव छः ग्राम कह सकते हैं। नेक्स्ट पूछा जाता है कि एक टन कितने किलोग्राम, तो अगर एक टन पूछा जाए मीट्रिक वाला तो किसके बराबर होता है, एक दशमलव जीरो दो मीट्रिक टन के बराबर होता है। मीन्स यहाँ पर जो ब्रिटिश टन होता है वो किसके बराबर होता है, एक हज़ार किलोग्राम के, और मीट्रिक टन एक हज़ार सोलह किलोग्राम के बराबर होता है।
अगर पूछा जाता है एक लीटर में कितना क्यूबिक सेंटीमीटर होता है, तो एक लीटर बराबर होता है एक हज़ार क्यूबिक सेंटीमीटर के, या इसी को लिख सकते हैं एक लीटर बराबर एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब पानी होता है। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या यहाँ पर रूपांतरण पूछा गया है, तो यहाँ पर कुछ इकाइयाँ दी गई हैं और उनका बराबर पूछा गया है किसके बराबर होता है। जैसे यहाँ पर वॉल्यूम के बारे में पूछा गया है, क्यूबिक सेंटीमीटर की बात की जाए तो एक क्यूबिक सेंटीमीटर किसके बराबर होता है, एक हज़ार मिलीमीटर के बराबर होता है एक क्यूबिक सेंटीमीटर। दूसरा एक क्यूबिक डेसीमीटर पूछा जाए तो एक क्यूबिक डेसीमीटर किसके बराबर हो जाता है, एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब के बराबर हो जाता है। एक मीटर क्यूब किसके बराबर होता है, तो एक मीटर क्यूब एक हज़ार डेसीमीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट एक लीटर किसके बराबर होता है, तो एक लीटर बराबर होता है एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब के। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद में रखेंगे। नेक्स्ट एक क्यूबिक इंच किसके बराबर होता, तो ये सोलह दशमलव तीन आठ सात सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है। एक क्यूबिक फीट किसके बराबर है, तो अट्ठाईस तीन सौ सत्रह सेंटीमीटर क्यूब के बराबर है। एक गैलन बराबर है तो चार दशमलव पाँच चार लीटर के। एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर है जीरो पॉइंट जीरो छः एक इंच क्यूब के। एक डेसीमीटर बराबर है इकसठ दशमलव जीरो दो इंच क्यूब के। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, तो सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट है एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर है एक हज़ार मिलीमीटर क्यूब के। ठीक, एक लीटर बराबर है एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब के। नेक्स्ट एक क्यूबिक इंच बराबर है सोलह दशमलव तीन आठ सेंटीमीटर के। और एक गैलन किसके बराबर होता है, तो चार दशमलव पाँच चार लीटर के बराबर होता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट में क्या पूछा गया है और क्या आपके लिए इम्पोर्टेंट यहाँ से हो सकता है। तो नेक्स्ट यहाँ पर आया द्रव्यमान के लिए कैसे उसको मेजर करते हैं। जैसा आप ने ही देखा था, ऊपर देखा था, सबसे छोटा क्या होता है, ग्राम होता है। एक ग्राम किसके बराबर होगा, एक हज़ार मिलीग्राम के बराबर होगा। एक किलोग्राम बात की जाए तो एक हज़ार ग्राम के बराबर होगा। अगर एक मीट्रिक टन बराबर हो जाएगा एक हज़ार किलोग्राम के, ब्रिटिश टन एक हज़ार चौदह किलोग्राम के। सॉरी फॉर that, previous में थोड़ा सा उल्टा हो गया था, तो यहाँ आप ध्यान में रखेंगे। अगर पूछा जाए एक मीट्रिक टन तो एक हज़ार किलोग्राम के, एक ब्रिटिश टन तो एक हज़ार सोलह किलोग्राम के, किसके, एक हज़ार सोलह किलोग्राम के बराबर होता है। एक औंस पूछा जाए तो एक औंस में होता है अट्ठाईस दशमलव तीन पाँच ग्राम। कितना होता है, एक औंस में होता है अट्ठाईस दशमलव तीन पाँच ग्राम। एक पाउंड में कितना किलोग्राम होता है, तो एक पाउंड होता है पॉइंट फोर फाइव फोर किलोग्राम के, या फिर चार सौ तिरपन दशमलव ग्राम के। एक पाउंड में चार सौ तिरपन दशमलव ग्राम या जीरो दशमलव चार सौ चौवन किलोग्राम के बराबर कह सकते हैं। एक किलोग्राम में कितने पाउंड, तो दो दशमलव दो जीरो पाउंड एक किलोग्राम में होते हैं। जो दूसरा यहाँ पर पूछा जाता है इंपॉर्टेंट, वो आता है तापमान को मेजर करने का। तो आप सभी को पता है तापमान को मापने के लिए कई प्रकार के यहाँ पर पैमाने प्रयोग किए जाते हैं, जैसे सेंटीग्रेड, इसको डिग्री सेल्सियस के नाम से जानते हैं, फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट, केल्विन के से, र्यूमर को आर से प्रदर्शित करते हैं। इनको एक दूसरे में कैसे कन्वर्ट करते हैं, इसी के बेसिस पर यहाँ पर न्यूमेरिकल पूछा जाता है। ठीक, तो यहाँ पर अगर बात की जाए डिग्री सेल्सियस में, यहाँ पर जो इसका एक अगर हम पानी को एग्जांपल ले लें तो पानी का जो यहाँ पर क्वथनांक होगा 100 डिग्री सेल्सियस होगा, फ़ारेनहाइट में 80 डिग्री, 180 डिग्री फ़ारेनहाइट, 80 डिग्री र्यूमर पर या फिर 100 डिग्री केल्विन पर क्या होता है, ये सब उबलने लगता है। तो यहीं से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। ठीक, तो चलिए इसको कैसे आपस में रिलेट करते हैं। तो रिलेट क्या होता है, सी बटा सौ बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा एक सौ अस्सी बराबर आर बटा अस्सी के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा सौ। यहाँ पर जो नीचे वाले डिनोमिनेटर है हर है, इसको हम बीच से कैंसिल आउट कर देते हैं। तो नया रिलेशन आता है सी बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर आर बटा चार, और ये बराबर हो जाएगा के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच के। अब इसमें से कोई भी दो को आपको आपस में कंपेयर तुलना करना होता है, एक दिया जाता है दूसरा आपको निकालना होता है। जैसे डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का पूछा जाए तो ये फार्मूला पिकअप कर लेंगे, फ़ारेनहाइट र्यूमर का पूछा जाए तो ये वाला पिकअप कर लेंगे। जो भी आपको पूछा जाता है उस हिसाब से इसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक पूछ लिया गया यहाँ पर कि 40 डिग्री सेल्सियस किसके बराबर है, कितने फ़ारेनहाइट के बराबर है, तो क्या करेंगे आप, ये वाला फार्मूला प्रयोग करेंगे। इसका शॉर्ट फॉर्म क्या था, सी बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। तो इसमें आप क्या करेंगे, जहाँ पर भी सी है, सी के स्थान पे क्या लिख देंगे, 40 लिख देंगे। 40 को 5 से कैंसिल आउट करेंगे, कितना आएगा 8, 8 को 9 से गुणा करेंगे 72, और 72 जब आप 3 जोड़ेंगे, तीस सॉरी बत्तीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 104 के बराबर हो जाएगा। तो 40 डिग्री सेल्सियस किसके बराबर हो जाएगा, 104 डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। कुछ और यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कन्वर्जन है, आपस में जो उनका संबंध होता है उसको देख लेते हैं। जैसे ऊपर ही आपने पढ़ा था एक इंच में कितना सेंटीमीटर, दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है, या फिर पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर होता है। अब इसी को उल्टा पूछा जा सकता है कि एक सेंटीमीटर में कितने इंच होते हैं, तो एक सेंटीमीटर में जीरो दशमलव तीन नौ तीन सात इंच होते हैं। ठीक है, कितने होते हैं, तो एक सेंटीमीटर में जीरो दशमलव तीन नौ तीन सात इंच होते हैं। ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसी के आधार पर आप क्या कर सकते हैं, एक दूसरे को यहाँ पर आपस में रूपांतरण कर सकते हैं। इसी को मीटर में पूछ लिया जाता तो उनतालीस दशमलव तीन सात हो जाता, मिलीमीटर में पूछता तो जीरो और लग जाता एक अंक पहले, तो जीरो दशमलव जीरो तीन नौ तीन सात इंच के बराबर हो जाता। दूसरा यहाँ पर जो पूछा गया है एक फीट किसके बराबर, तो एक फीट में दशमलव तीन जीरो चार आठ मीटर होता है। एक फीट में कितने मीटर होते हैं? तो जीरो दशमलव तीन जीरो चार आठ मीटर होते हैं। एक गज में कितने मीटर होते हैं? तो एक गज में जीरो दशमलव नौ एक चार चार मीटर होते हैं। एक मील में तो एक मील में एक दशमलव छः जीरो नौ किलोमीटर। एक मीटर में उनतालीस दशमलव तीन सात इंच होता है। एक मीटर में तीन दशमलव दो आठ जीरो दो फुट होता है। यहाँ पर पूछा गया था कि एक फीट में कितने मीटर होते हैं, तो जीरो दशमलव तीन जीरो चार आठ मीटर होते हैं। अगर पूछा जाए एक मीटर में कितने फीट होते हैं तो तीन दशमलव दो आठ जीरो दो फीट होते हैं। एक मीटर कितने गज के बराबर होता है, तो एक सही एक बटा ग्यारह गज के बराबर होता है। एक डेसीमीटर में लगभग चार इंच होते हैं। आठ किलोमीटर लगभग बराबर हो जाता है पाँच मील के। एक किलोमीटर में कितने मील होते हैं, तो लगभग जीरो दशमलव छः दो एक चार मील होते हैं। एक किलोमीटर में कितने गज होते हैं, तो एक हज़ार तिरानबे गज के बराबर होता है। यहाँ से इम्पोर्टेंट क्या है, तो ये सारे के सारे आपके लिए इम्पोर्टेंट है। इंच का सेंटीमीटर में, फीट का मीटर में, मील का किलोमीटर, मीटर का फुट, तो ये सारे ही बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके लिए हैं। अगर अगर इससे कुछ थोड़ा सा हटकर पूछेगा वो आपसे, तो इससे हटकर क्या पूछा जा, जा, जा सकता है, जैसे कुछ अन्य राशियों के लिए पूछा जा सकता है। जैसे आपके एग्जाम में अगर मान लीजिए Vyutpann rashi के बारे में पूछा जाए तो वहाँ से आपको वो पूछ सकता है कि एक कैलोरी कितने जूल के बराबर होती है, तो एक कैलोरी लगभग चार दशमलव दो जूल के, इस, इसका एग्जैक्टली होता है चार दशमलव एक आठ सात जूल बटू चार दशमलव दो जूल हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, तो उसके बराबर होती है। नेक्स्ट यहाँ पर कई बार एग्जाम में पूछा जाता है जो एक किलोग्राम फोर्स है ये कितने न्यूटन के बराबर होता है, तो एक किलोग्राम फोर्स बराबर होता है नौ दशमलव आठ न्यूटन के। ठीक, एक के जी एफ लिखा रहे या एक किलोग्राम फोर्स लिखा रहे, पूछा जाए कितने न्यूटन के बराबर होता है, तो नौ दशमलव आठ न्यूटन के बराबर होता है। ठीक, आपने कैलोरी वाला देख ही लिया कि एक कैलोरी किसके बराबर होता है, चार दशमलव दो जूल के बराबर होता है। तो दूसरा पूछा जाता है वो पूछा जाता है हार्स पावर से कि एक हार्स पावर किसके बराबर होता है, तो अगर ब्रिटिश में पूछा जाए तो ब्रिटिश में होता है ये सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। अगर मीट्रिक में पूछा जाए तो मीट्रिक में सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट के बराबर होता है। ठीक, ब्रिटिश में सात सौ छियालीस वाट, मीट्रिक में सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट होता है एक हार्स पावर में। दूसरा पूछा जाता है एक किलो वाट में कितने वाट होते हैं, तो एक किलो वाट में एक हज़ार वाट होते हैं। एक हज़ार वाट मिलकर क्या बनाता है, एक किलो वाट बनाता है। दूसरा प्रेशर से रिलेटेड पूछा जाता है कि एक बार किसके बराबर होता है, तो जो एक बार बराबर होता है एक पास्कल के बराबर होता है, या उसी को लिखा जा सकता है, सॉरी एक बार बराबर होता है दस की पावर पाँच पास्कल के। कितने, दस की पावर पाँच पास्कल के। अब इसी पास्कल को क्या लिख सकते हैं, तो पास्कल को लिखा जा सकता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो एक बार किसके बराबर होता है, दस की पावर पाँच पास्कल या फिर दस की पावर पाँच न्यूटन प्रति मीटर। एक रेडियन बराबर है, तो ये किसके बराबर है, सत्तावन दशमलव तीन डिग्री के बराबर होता है। दूसरा यहाँ से पूछा जाता है पाई रेडियन किसके बराबर है, तो पाई रेडियन बराबर होता है 180 डिग्री के। तो कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट थे जो कि आपको याद में रखने हैं, जो आपस में इनके रूपांतरण होते हैं, कन्वर्जन होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना होता है। यहाँ से क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि आपसे पूछा था एक किलोग्राम में कितने पाउंड, तो दो दशमलव दो जीरो पाउंड, या फिर एक पाउंड में कितने ग्राम, तो चार सौ तिरपन दशमलव छः ग्राम। तो इस प्रकार से चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। इस पर आधारित न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, तो न्यूमेरिकल आप कर कब कर पाएंगे, तो जब आप बेसिक क्लियर होगा आपका, ये सारे यूनिट आपको पता होंगे, एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर, एक इंच में कितने सेंटीमीटर, तभी आप उस सभी आंकिक जो प्रश्न होते हैं, न्यूमेरिकल्स होते हैं, उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि यूनिट से बस इतने ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसी से आपका यूनिट टोटल कंप्लीट हो जाता है। हर एक एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं, चाहे वो उसकी यूनिट पूछ ली जाए या फिर यूनिट का आपस में रूपांतरण पूछ लिया जाता है। ठीक, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, कोई सजेशन हो तो वो भी दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं अगले चैप्टर को, जो कि है द्रव्यमान, भार एवं घनत्व। ठीक, मास, वेट एंड डेंसिटी के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो till then have a good day, best of luck.